कि कुछ दिन पहले जब धनंजय धड़कन जी Viwaad से निकले थे तो उस समय उनके मतलब आपके कंपनी से उनका गाना दो चार छूटा था इधर फिलहाल में, उसके बाद गाना नहीं छूट रहा है, आखिर क्या?
हम्म। देखिए, गाना छूटने का रीज़न ही गाना छूटने का रीज़न यही है कि देखिए हम आपको क्या बोले कि स्टार आप अपने घर के होइएगा, हम पैदा किए हैं, हम बनाए हैं, हम मेहनत किए हैं, हमसे जी हजूरी वाला काम नहीं होगा, इसी कारण गाना नहीं आता है ना। हम बोलने जाते हैं कि गाना दो ना, हम हम ना उससे उतर बहुत काम हुआ।
स्वागत है दोस्तों आप लोगों को Bs Record Bhojpuri News में। आज ऐसे शख्स से मिलाने वाले हैं जो कि इनके चेहरा के मुमताज नहीं। आइए सौरभ भैया, कैसे हैं?
हम बहुत अच्छे हैं। सबसे पहले तो छोटे भाई का चैनल है, छोटे भाई के चैनल को जो भी आप लोग देख रहे हैं Bs Record Bhojpuri news, तो आप लोग सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करें और सभी श्रोता को मेरा नमस्कार है।
बी एस Bhojpuri news कह रहे हैं सौरभ भैया कि एक बात बताइए कि भोजपुरी इंडस्ट्री में आजकल बहुत ज़्यादा Viwaad चल रहा है, इस पर क्या बोलिएगा?
अब Viwaad नहीं चलेगा तो माहौल कैसे गर्म रहेगा, Viwaad चलना भी ज़रूरी है भोजपुरी के लिए।
बोल रहे हैं कि जब भी Viwaad होता है तो इसमें आप लाइव आते हैं और सब किसी को मतलब समझाते हैं आप अपने स्टाइल में, तो उससे आपको थोड़ा सा भी भय नहीं लगता है कि अगर कुछ हो जाए?
देखिए, हम सिंपल बात है, हम सत्य बोलते हैं तो डरते नहीं हैं ना हम किसी के बाप का खाते हैं ना किसी से डरते हैं।
हम्म।
हम अपना कमाते हैं, अपना खाते हैं। सबसे पहले हम डरते किसी से नहीं हैं और हम उसी को बोलते हैं जो गलत करता है। और हमसे मेरा सिंपल बात है, जो मतलब गलत बोले हमको बर्दाश्त खुद नहीं होता है।
आजकल
हम अपने परिभाषा में इसलिए समझाना मजबूरी हो जाता है कि एक बार समझा देंगे तो दोबारा शायद नहीं समझेगा। और अधिकांशतः यही हुआ है कि जिसको जिसको हम एक बार समझाएं दोबारा तो फिर बोला नहीं है।
इस फिल्म में जितने भी अगर नए सिंगर आते हैं उसके लिए आप क्या सेवा प्रदान करते हैं?
देखिए, हम जहाँ तक हुआ, जो हमारा स्टूडियो को खुले हुए तीन चार साल हो गया, चार साल में मेरे हिसाब से तीन चार सिंगर ज़रूर मार्केट में मेरा चेला सब बउआ रहा है। और बोले हम नाम तो रखेंगे नहीं, पब्लिक को ही पता है कि कौन कौन Saurav Aishwarya का चेला है।
ये बताइए तो आपके चेला लोग आपसे मतलब मिलजुल कर ज़्यादा काम नहीं करते, आखिर क्या बात है कि ऐसे नहीं करते हैं क्या?
देखिए, आप सही सवाल किए हैं। मेरे चेला लोग हमसे मिलजुल के इसलिए काम नहीं करते हैं कि देखिए अब हम हैं लौंट, हम अब हमसे आप ही सोचिएगा कि हम आपको अब स्टार बना दे तो हम आपके पीछे पीछे धोएं, तो हम बनाए हैं तो हमसे ही काम नहीं होगा। दूसरा चीज़, आप स्टार पब्लिक के लिए हैं, पब्लिक के जो आपको लोग पहचान रहा है तो वो भी मेरा देना है, तो हमसे जी भैया हाँ भैया वाला काम नहीं होता है। आप बतियाइए तब भी बाबा, नहीं बतियाइए, जब आपको बना सकते हैं तो आपके जैसा फिर एगो खड़ा भी कर सकते हैं और खड़ा किए भी हैं।
जैसे अभी रतन रत्नेश जी से भी आपका Viwaad हुआ था, वो क्या मैटर था?
देखिए, रसन रतन रत्ने से मेरा कोई Viwaad हुआ नहीं था। अब उसको देखिए, जब जब आप कोई सिंगर कुछ नहीं रहता है ना तो उसको पूछने वाला कोई नहीं होता है, लेकिन जब आप मेहनत करके उस जगह पे पहुंचा दीजिएगा ना तो पचास साठ ऐसे लोग मिल जाते हैं जिसको अपना तब पेट चलता नहीं है, अपना काम धंधा है नहीं, दूसरे को चढ़ाने पे लग जाते हैं। और उनको भी इसी तरह कुछ मादरचोद लोग कान उनका भरा था, लेकिन जब हम लोग का डायरेक्ट बात हुआ तो आज है ना हमारे पास।
तो मदन बाबा भी आपको कुछ बोल रहे थे लाइव में आके।
मदन बाबा उल्टा सीधा हमको बोले थे तो मदन बाबा हमसे माफ़ी भी मांगे थे, उनका कॉल रिकॉर्डिंग भी है मेरे पास।
जी।
हम हम सिंपल बात है कि मदन बाबा हमको डायरेक्ट नहीं बोले थे, मदन बाबा हमको मैसेज किए थे। तो मदन बाबा जैसे लोगों को समझते थे वैसे भी समझ लिए, एक बार में औकात उनको नाप दिए। बोले, अब कहने का मतलब है कि घर में अगर कोई मेहमान आया उसको पकड़ के पीटिएगा तो उससे अपना इज्जत कम होता है। औकात पे आने वाला बात, जब औकात पे आए तो माफ़ी मांगे हुए हैं हम, पब्लिकली इसलिए नहीं किए कि उनका पेट चलता है। अब क्या बोले, कुछ अंदरूनी बात है, पब्लिकली नहीं हो तो अच्छा है।
तो एक बात बताइए कि कुछ दिन पहले जब धनंजय धड़कन जी Viwaad से निकले थे तो उस समय उनके मतलब आपके कंपनी से उनका गाना दो चार छूटा था इधर फिलहाल में, उसके बाद गाना नहीं छूट रहा है आखिर क्या?
हम्म। देखिए, गाना छूटने का रीज़न ही, गाना छूटने का रीज़न यही है कि देखिए हम आपको क्या बोले कि स्टार आप अपने घर के होइएगा, हम पैदा किए हैं, हम बनाए हैं, हम मेहनत किए हैं, हमसे जी हजूरी वाला काम नहीं होगा, इसी कारण गाना नहीं आता है ना। हम बोलने जाते हैं कि गाना दो ना, हम, हम ना उससे उतर, बहुत काम हुआ, अपने काम में मस्त रहता है, हम अपने काम में मस्त रहते हैं।
जाते जाते क्या कहना चाहिएगा Bs Record Bhojpuri news के जितने भी ऑडियंस हैं?
सब, सबको यही कहेंगे कि भाई ये छोटा है, इसके चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, प्यार कीजिए, आशीर्वाद दीजिए जैसे मेरे चैनल को देते हैं। और आप लोग भाई के नए नए न्यूज़ पे एनी टाइम अपडेट रहिए, यही आप सभी श्रोता से मेरा रिक्वेस्ट है।
भोजपुरी की खबरें जानने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए Bs Record Bhojpuri news.